हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर फिसने एक वीडियो अक्साद आप लोग के बहुत कमेंट्स आ रहें कि भाईया स्पोर्ट राउंड कब होगा तो फ्रेंट्स आपको बता दूँ कि स्पोर्ट राउंड की डेट एनाउंस हो चुकी है तो इस वीडिय सुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो लास्ट कांसलिंग स्पोर्ट राउंड के माध्यम से बीटेक फर्स्ट एयर की रिक्ट सीटों के मेट 2020 तथा जेई मेंस 2020 हों मिस्टेट के प्रतिभागियों द्वारा भरे जाने हैं तु सूचना बीट ये बीटेक फर्स्ट एयर के स्पोर्ट राउंड कांसलिंग की जानकारी है जो केवल मेट 2020 और जेई मेंस हों मिस्टेट के लिए ही है पहला अभ्यार्थियों की पत्रता ऐसे अभ्यार्थि जो मदन मोहन मालवी प्रद्योगी विस विद्याले गोरकपुर द्वारा आयोजित कांसलिंग के लिए पंज करणवस सीट उनको नहीं मिल पाई है या फिर वो इस्टिंट जो किसी कारणवस अपना रेजिस्टेशन नहीं कर पाए हैं कांसलिंग के लिए दूसरा है मेट 2020 के ऐसे व्यार्थि जिन्होंने मदन मोहन मालवी प्रद्योगी के विद्याले गोरकपुर द्वारा आयोजित आनलाइन कांसलिंग के प्रतिभाग रेजिस्टेशन नहीं कर पाये हैं प्रतिभागियों को इसपर्ट कांसलिंग में प्रतिभाग करने हैं तो दोहजार रुपे की रेजिस्टेशन फीस का आनलाइन भुकतान करके विस विद्याले की वेबसाइट पर उपलब्द लिंक क के माध्यम से रजिस्टेशन करना आउशक है अतलब की जो इस्टेइट रजिस्टेशन स्पॉट राउन में पार्टिसिपेट करना चाहते वह 2000 फीस रजिस्टेशन फीस इनको ऑनलाइन जमा करके उनको रजिस्टेशन करना होगा ट्रिपलम के साइट पे आपको लिंक मिल जाएगा तीसरा है उक्त काउंसलिंग में प्रतिभाग करने वाले भ्यारतियों की हरताएं मेट 2020 की प्रवेश विवर्णिका एडमीशन ब्रोकरी मेट 2020 में वर्णित हरताएं बाधेकारी होंगे अगला है सीट आवंटर विष विजिविद्याले द्वारा संचालित विभीन बीटेक पाठ कर्म की विभीन साखाओ की खाली सीटों की सूचना सीट मैट्रिक्स के द्वारा विष विजिविद्याले की वेबसाइट पर दिनाच 6 बारत 6 दिसम्बर 2020 को सायम 5 बजे तक प् सब्सक्राइब के मेरिट के अधार पर ही किया जाएगा सीट आवंटन में लिखा है कि छे दिसंबर को साम पांच बजे तक सीट मैट्रिक्स के द्वारा रिपलम के साइट पर डिस्प्ले किया जाएगा कि इस ब्रांच में कितने सीटे खाली हैं और उन्होंने ये भी लिखा आजया कि आप स्पो में काउंसिलिंग करने के लिए आप जब भी स्पॉट रांड में कांसिलिंगू जो स्ट्रीन का सेलेक्ष्ण होगा वह कि जैनरल रंक के मैरिट जिस्ट के अधार पर किया जाएगा आपको बता दू कि जो सीट डिस्प्ले होगा की कि इस ब्रांच में कितने सीटे बची हैं वो 6 दिसंबर को साम 5 बजे तक डिस्पले कर दिया जाएगा प्रतिभाग करने वाली प्रक्रिया मदर मौन मालवी प्रद्योगी की विस्विद्याले की लास्ट दौर की काउंसलिंग में प्रतिभागी को विस्विद्याले की वेबसाइट पर प्रिथक से दिन 8 दिसंबर 2020 को सुबह 11 बजे तक रजिस्टर करना अनिवार है रजिश्टेसन हे तूट लिंक विस्विद्याले की वेबसाइट पर दिन 8 6 December 2020 को 11 बज़े तक उपलत कराeti जाएगा counseling है तो register किये हुए समस्त प्रतिभागयों को सुबह साड़े-11 बज़े तक विस विदाले के नलंदा ब्लॉक में नलंदा ब्लॉक के कच्छ संख्या L103 में पौतिक रूप से उपस्थित होकर रिपोर्ट करना अनिवार होगा लिखा है कि spot counseling के दोरान आपको जो registration क 9 December का जो spot counseling का registration है वो 7 December से 9 December तक चलेगा और जो last date है registration का वो 9 December को सुबह 11 बज़े तक आपको चलेगा और जो registration का link है वो university के site पे 7 December को सुबह 11 बज़े तक आपको मिल जाएगा और counseling के बाद आप सभी को university में सुबह 11 बज़े तक नालंदा ब्लॉक के room number L103 में आपको उपस्थित होना होगा आप जब उपस्थित होंगे तो आपको ये सभी documents अपने साथ लेने है और इस सब की एक एक photocopy लेनी है वागयों से अनुरोद है कि वे निमलिखित पत्रजा पत्रजातों को पत्रजातों की मूल प्रती तथा सभी की एक एक photocopy के साथ रिपूट करें तो सभी है मूल प्रवेस्थ पत्र जो आप पहला है मूल प्रवेस्थ दूसरा है high school certificate तीसरा है अहारेकारी प्रिक्षा की मांक सीट चौथा रायंकार्ड और पांचवा उत्रप् कंफर्मेशन प्रतिभागियों से अनुरोध है कि वे सीट कंफर्मेशन है तो निर्धार निर्धारिस सुक्ल 40,000 मात्र का बैंक ड्राफ्ट मदन मुहन मालवी प्रद्योगी की विस्विद्याले गोरगपूर के पास गोरगपूर के पक्ष में बनवा कर अवश्य ले आए अन्यथा स्पोर्ट काउंसलिंग से बाहर हो जाएंगे सीट आवंटन तुरंत बाद ड्राफ्ट न जमा कर पाने की दसाय में उनकी सीटें मेरिट में अगले प्रतिभागी को आवंटित कर दी जाएगे मतलब कि आप जब स्पोर्ट काउंसलिंग करे जाएगा तो आप 40,000 रुपए का जो बैंक से ड्राफ्ट बनवा लिजएगा जो कि मदन महनमालवी प्रदुकी की विस्वविद्याले गोरगपूर के पक्ष में बनवा कर आप अपने साथ ले जाएगा क्योंकि जब आपका सीट कंफर्म हो जाएगा इस पोडां में तो आपको तुरंट पेमेंट करना होगा अगर आप पेमेंट नहीं कर पाएंगा तो आपकी जो सीट है वो अगले अगले स्टुछ को व्यार्ट को मिल जाएगे ये ता इस पोड़त दौन का डिटेल अगर आ